दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB LIVE। दोस्तों आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज। महामारी के संकट को दूर करने के लिए बिहार के 19 जिलों में लॉकडाउन लगाया गया है, लेकिन लोगों के दिमाग में कई तरह के सवाल बने हुए हैं कि क्या इस लॉकडाउन की अवधि में कर्फ्यू लागू है या नहीं। तो चलिए आपको विस्तार से बताते हैं। आपको बता दें कि बिहार के जिन 19 जिलों में लॉकडाउन लगाने की घोषणा की गई है वो जिला प्रशासन के द्वारा की गई है। इसके गाइडलाइंस भी जिला प्रशासन के द्वारा स्थानीय स्तर पर बनाए गए हैं, लेकिन गृह मंत्रालय भारत सरकार के आदेश संख्या में 29 July 2020 रात्रि 10 बजे से सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू लगाई गई है। यानी कि इस लॉकडाउन में भी रात्रि 10 बजे से सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू जारी रखा जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। इस लॉकडाउन में सभी आवश्यक सेवाएं चालू रहेगी, लेकिन लोगों को मास्क लगाना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी होगा। उत्तर बिहार और सीमांचल में बाढ़ को देखते हुए जल संसाधन विभाग की ओर से तैयारियां की गई है। जल संसाधन मंत्री संजय झा ने जानकारी दी है। अररिया के 4 प्रखंडों के लोगों को ऊंचे स्थान पर ले जाने की तैयारी है। अररिया, सिकटी, कुर्साकांटा और जोकीहाट के लोगों को शिफ्ट करने की तैयारी की जा रही है। वहीं किशनगंज के 3 प्रखंडों के लोगों को सुरक्षित जगहों पर ले जाया जाएगा। किशनगंज, कोचाधामन और ठाकुरगंज के लोगों को सुरक्षित जगहों पर ले जाया जाएगा। इसके साथ ही कटिहार के 6 प्रखंडों के बाढ़ प्रभावित इलाकों से लोगों को ऊंची जगहों पर पहुंचाया जाएगा। समस्तीपुर के 36 पंचायतों को लोगों को सुरक्षित स्थान पर ले जाया जाएगा। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आ सकते हैं। उनके छोटे बेटे तेजस्वी यादव ने कहा कि पार्टी प्रमुख लालू प्रसाद यादव चुनाव के पहले जेल से बाहर आ सकते हैं, इसकी संभावना बढ़ गई है। उन्होंने संकेत दे दिया है कि अक्टूबर तक उनके बाहर आने की उम्मीद है। राबड़ी देवी के आवास पर एक बैठक में कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए तेजस्वी यादव ने ये बातें कही है। केंद्र की मोदी सरकार किसानों को आर्थिक मदद के तौर पर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना चलाती है। इस योजना के तहत किसानों को छठी किस्त यानी कि 2000 रुपये 1 अगस्त से सभी किसानों के बैंक अकाउंट में जमा कराया जाएगा। मिली जानकारी के मुताबिक केंद्रीय कृषि मंत्रालय के अधिकारियों का कहना है कि जिन लोगों ने आवेदन नहीं किया है वे आवेदन करके लाभ इस योजना का ले सकते हैं। वहीं जिन लोगों ने आवेदन किया है वे अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, क्योंकि उन लोगों का स्टेटस जारी कर दिया गया है। अगर आप भी पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम का लाभ लेने के लिए आवेदन करना चाहते हैं या फिर आवेदन किए गए स्टेटस को चेक करना चाहते हैं तो आप आधिकारिक website P M Kisan dot gov dot in पर विजिट करें। बिहार में पॉजिटिव मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती ही जा रही है। जी हां, शुक्रवार को आई जांच रिपोर्ट में कुल तीन सौ बावन पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जिसके बाद मरीजों की संख्या बढ़कर चौदह हजार तीन सौ तीस हो गई है। इनमें से अब तक नौ हजार सात सौ बिरानवे लोग ठीक भी हुए हैं। जी हां, शुक्रवार को मिले नए मामले में सबसे ज्यादा चौरासी केस भागलपुर में मिले हैं, तो वहीं पटना में तिहत्तर लोग संक्रमित मिले हैं। इसके साथ ही मुजफ्फरपुर में चौंतीस और पूर्वी चंपारण में इक्कीस, सुपौल में उन्नीस, मधुबनी में पंद्रह, नालंदा में तेरह, पश्चिमी चंपारण में बारह, खगड़िया में दस, मधेपुरा में नौ, तो वहीं जमुई में आठ, रोहतास में सात, समस्तीपुर, बांका और अरवल में छः छः, बक्सर और दरभंगा से पाँच पाँच, अररिया और लखीसराय से चार चार, शिवहर, सारण, पूर्णिया से दो दो, जबकि औरंगाबाद, गया, जहानाबाद, कैमूर और नवादा से एक एक लोग पॉजिटिव मिले हैं। नेपाल के जलग्रहण क्षेत्र में हो रही भारी बारिश को देखते हुए बांध पर पानी का दबाव कम करने के लिए गुरुवार को वीरपुर कोसी बराज से एक लाख छियालीस हजार पंद्रह क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। जल संसाधन विभाग के कोसी तटबंध के मुख्य अभियंता प्रकाश दास ने बताया कि नेपाल के जलग्रहण क्षेत्र में लगातार भारी बारिश हो रही है। बांध पर पानी का दबाव कम करने के लिए कोसी बराज से एक लाख छियालीस हजार पंद्रह क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। उन्होंने बताया कि पानी निकासी के लिए बराज के छप्पन में से अठारह फाटक खोल दिए गए हैं। बिहार में महामारी विस्फोटक हालत को देखते हुए धीरे धीरे कई जिलों में लॉकडाउन की घोषणा हो चुकी है। बिहार का जमुई बारहवां ऐसा जिला है जहां एक बार फिर लॉकडाउन की घोषणा की गई है। दरअसल जमुई जिले में संक्रमण के लगातार बढ़ते केस को देखते हुए जमुई में बारह से पंद्रह जुलाई तक चार दिनों के लिए लॉकडाउन लगाने की घोषणा की गई है। नेपाल में डीडी न्यूज के अलावा सभी भारतीय न्यूज टीवी चैनल के प्रसारण पर बैन लगा दिया गया है। जी हां, भारत और नेपाल में कई दिनों से सीमा पर तनाव चल रहा है। कई दिनों से दोनों देश में मनमुटाव जारी है। चीन के शह पर नेपाल ने यह कारनामा किया है। नेपाल के प्रधानमंत्री केपी ओली मुश्किल का सामना कर रहे हैं। नेपाल ने सीमा विवाद के बाद कार्रवाई करते हुए भारतीय टीवी न्यूज चैनलों के प्रसारण पर रोक लगा दिया है। कहा जा रहा है कि नेपाल ने इसे लेकर कोई आधिकारिक आदेश नहीं जारी किया है, लेकिन नेपाल के केबल टीवी ऑपरेटर और भारतीय न्यूज चैनलों का प्रसारण नहीं कर रहा है। नेपाल में बैन किए गए चैनलों में डीडी न्यूज को शामिल नहीं किया गया है, ये जारी है। यानी कि सिर्फ डीडी न्यूज को छोड़कर बाकी सारे न्यूज चैनल पर प्रतिबंध लगा दिया है नेपाल में। बिहार में महामारी से हालात खराब होते जा रहे हैं। सरकार के तमाम कोशिशों के बावजूद बिहार में संक्रमण तेजी के साथ फैल रहा है। इसी को देखते हुए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकारी आदेश के अनुसार बिहार में ट्रेनों से आने वाले लोगों को अब चौदह दिन तक अपने घर में क्वारंटाइन रहना होगा। आपको बता दें कि इन लोगों को घर से निकलने पर पाबंदी होगी। अगर ये लोग घर से निकलते हैं तो इन पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। पटना जिला प्रशासन ने आदेश दिया है कि ट्रेनों से आने वाले लोगों को चौदह दिन तक होम क्वारंटाइन रहना होगा।
इस दौरान वे ना तो घर से बाहर निकल सकेंगे और न ही घर में किसी से भेंट मुलाकात करेंगे। मिली जानकारी के मुताबिक राजधानी पटना में करीब 1300 लोग पॉजिटिव हो गए हैं, तो वहीं बिहार में अब तक करीब पंद्रह हजार लोगों में संक्रमण की पुष्टि हो चुकी है। यहाँ संक्रमण की रफ्तार काफी तेजी के साथ बढ़ रहा है, जिससे बिहार सरकार की टेंशन बढ़ती ही जा रही है। एक और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने पंद्रह सालों के शासनकाल के दौरान पूरे बिहार में विकास करने का ढिंढोरा पीट रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गांव से महज ढाई किलोमीटर दूर घोरहरी गांव है। इस गांव में आज भी आज़ादी के कई दशक बीत जाने के बाद भी विकास से कोसों दूर है। जी हाँ, ये मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गांव से मात्र ढाई किलोमीटर दूर है। आपको बता दें कि आठ सौ से ज्यादा आबादी वाला यह गांव हरनौत विधानसभा क्षेत्र में पड़ता है और इस क्षेत्र के विधायक पूर्व शिक्षा मंत्री हरिनारायण सिंह है, जिनके क्षेत्र में गांव के लोग चार फीट की पगडंडियों और चंदा इकट्ठा करके बांस से बनाए गए चचरी पुल के सहारे जीवन काट रहे हैं। हालात यहाँ तक है कि आज भी यदि गांव में किसी की तबीयत खराब हुई तो मरीजों को इलाज के लिए नदी में खाट पर टांग करके जान जोखिम में डालकर चचरी पुल पर पगडंडियों के सहारे जिला मुख्यालय तक ले जाना पड़ता है। इसी के साथ इस गांव के बच्चों को अपनी पूरी पढ़ाई करने के लिए दूसरी जगह जाना पड़ता है, नहीं तो कई बच्चे की प्राथमिक शिक्षा के बाद पढ़ाई लिखाई ही बंद हो जाती है। आज़ादी के बाद चाहे अभी की सरकार हो या फिर इससे पहले की, किसी ने भी अब तक यहाँ एक पुल या फिर सड़क का इंतजाम नहीं करवाया है। इस गांव के लोगों की अब सरकार से उम्मीद टूट चुकी है। बताया जा रहा है कि मांग कर कर थक चुके स्थानीय लोग पिछले कई चुनावों से वोट का बहिष्कार कर रहे हैं और जल्द ही सड़क या फिर पुल की व्यवस्था न करने पर आगे भी ऐसा ही करने की धमकी दे रहे हैं। इस महामारी में बिहार विधानसभा चुनाव तय समय पर कराए जाने को लेकर जहां एक और राज्य निर्वाचन आयोग ने तैयारी शुरू कर दी है, तो वहीं दूसरी तरफ पटना हाईकोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता बद्री नारायण सिंह ने चुनाव आयोग से चुनाव स्थगित करने को कहा गया है, यानी कि इस साल बिहार विधानसभा चुनाव नहीं कराने को कहा गया है। साथ ही चुनाव फरवरी दो हज़ार इक्कीस में कराए जाने की मांग की है। उन्होंने अदालतों को बताया कि बिहार सहित पूरा देश महामारी के संकट से जूझ रहा है, आए दिन संक्रमितों की संख्या में इजाफा हो रहा है। ऐसी विकट परिस्थिति में बिहार में चुनाव कराया जाना ठीक नहीं होता है। नीतीश कुमार ही दलितों का सबसे बड़ा नेता है। सिर्फ दलित भर हो जाने से कोई दलितों का नेता नहीं हो जाता। दलित के लिए जितना काम सीएम नीतीश कुमार ने किया है उतना किसी नेता ने नहीं किया है। यह कहना है जेडीयू के वरिष्ठ नेता महेश्वर हजारी का। दरअसल हाल के कुछ दिनों में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के तेवर नीतीश कुमार को लेकर तल्ख दिख रहे हैं। चिराग पासवान ने कई बार सीएम नीतीश कुमार पर निशाना भी साधा है। ताजा मामला लोजपा का वो स्टैंड जो तेजस्वी यादव के स्टैंड से मिलता है। आपको बता दें कि लोजपा के प्रदेश अध्यक्ष प्रिंस राज ने बयान दिया है कि संक्रमण का मामला जिस तरीके से फैल रहा है बिहार में, इससे फिलहाल चुनाव कराने से लोगों के स्वास्थ्य पर असर पड़ सकता है। उन्होंने कहा है कि हमारे संसद भी इससे ग्रसित हो गए हैं, इस घड़ी में चुनाव कराना मुझे नहीं लगता है कि सही कदम होगा। बाकी तो चुनाव आयोग को तय करना होगा कि वो क्या करेंगे। संक्रमण का हाल यह है कि मुख्यमंत्री आवास तक पहुंच चुका है।
पूर्णिया शहर में तीन किलोमीटर लंबी एक सड़क अब सुशांत सिंह राजपूत पथ कहलाएंगी। जी हां, इसी तरीके से पूर्णिया शहर के फोर्ड कंपनी चौक को अब सुशांत सिंह राजपूत चौक के नाम से जाना जाएगा। गुरुवार को मेयर सविता सिंह ने बोर्ड लगाकर विधिवत दोनों जगहों का नामांकन किया है। पांच दिन पहले ही नगर निगम की अस्थायी समिति ने यह फैसला लिया था। आपको बता दें कि पूर्णिया सुशांत सिंह राजपूत का गृह जिला है। वे बरहरा कोठी प्रखंड के मलडीहा गांव के रहने वाले थे। मेयर सविता देवी ने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत हर दिल अजीज अभिनेता थे, उन्हें भूलना आसान नहीं होगा। देश भर में उनके चाहने वाले उनको श्रद्धांजलि दे रहे हैं। हमने भी अपनी तरफ से और शहरों के लोगों की तरफ से अभिनेता सुशांत सिंह को श्रद्धांजलि देते हुए फोर्ड कंपनी चौक का नाम बदलकर सुशांत सिंह राजपूत चौक किया है। मधुबनी से माता चौक जाने वाले सड़क का नाम भी सुशांत सिंह राजपूत पथ किया गया है। बिहार के 1000 से अधिक छात्र किर्गिस्तान में फंसे हुए हैं। बिहार के विभिन्न जिलों के ये छात्र किर्गिस्तान में एमबीबीएस की पढ़ाई कर रहे हैं। छात्रों के अनुसार वंदे भारत मिशन के तहत किर्गिस्तान से अलग अलग सूबों की उड़ान है, लेकिन बिहार के लिए कोई फ्लाइट नहीं है। एमबीबीएस के छात्र राज्य और केंद्र सरकार से मदद की अपील कर रहे हैं। उनके अनुसार कॉलेज एक महीने से बंद है। छात्रावास की स्थिति बेहद खराब हो गई है। लगातार उनकी मुश्किलें बढ़ रही है। मिली जानकारी के अनुसार करीब चार हजार किलोमीटर दूर किर्गिस्तान में एक हजार से अधिक स्टूडेंट वतन वापसी की राह देख रहे हैं। ये विद्यार्थी बिहार से लेकर केंद्र सरकार और बॉलीवुड अभिनेताओं तक मदद की गुहार लगाकर थक चुके हैं। बताया जा रहा है कि किर्गिस्तान में परीक्षा खत्म हुए दो माह बीत चुके हैं। घर वापसी के लिए बिचौलियों से संपर्क किया, लेकिन दूसरे राज्यों के बच्चों जहां बीस हजार रुपये में टिकट खरीदते थे, वहीं हमसे टिकट के लिए बयालीस हजार रुपये की मांग किया गया। इस बीच किर्गिस्तान में फंसे छात्र छात्राओं ने वतन वापसी के लिए ट्वीट करके पीएम मोदी से भी गुहार लगा चुकी है, लेकिन उन छात्रों को मदद के लिए कोई आगे नहीं आ रहा है। एनडीए में जदयू और लोजपा में चल रही खींचतान के बीच केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने साफ किया है कि चिराग का निर्णय पार्टी के लिए अंतिम होगा। पार्टी में अब उनका कोई हस्तक्षेप नहीं है। दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों के सवाल पर उन्होंने कहा कि मेरे नेता नरेंद्र मोदी है, जिन्होंने गरीब के लिए कई बड़े निर्णय लिए हैं। चिराग पार्टी के अध्यक्ष हैं, पार्टी में फैसला लेने का अधिकार है। वे जो भी निर्णय लेंगे हम उनके साथ हैं। यानी कि रामविलास पासवान का कहने का मतलब साफ है कि चिराग पासवान एनडीए छोड़कर महागठबंधन में भी जाते हैं तो हम उनका साथ देंगे। रामविलास पासवान ने भी कहा है कि पार्टी पर अब मेरा भी बस नहीं चलता है। मंत्रालय की प्रेस कॉन्फ्रेंस में रामविलास पासवान राजनीतिक सवालों से बचते रहे हैं। बिहार में पूर्वानुमान के मुताबिक मध्यम से बारिश शुरू हो गई है। पिछले 24 घंटे में राज्य के उत्तर पूर्वी और उत्तर पश्चिमी भाग में एक दो जगहों पर अत्यधिक बारिश दर्ज की गई है। मोतिहारी में सबसे ज्यादा 130 मिलीमीटर बारिश हुई है। सुपौल में 110 मिलीमीटर, मधेपुरा और कुर्सेला में 90 मिलीमीटर और किशनगंज में 80 मिलीमीटर बारिश हुई है। भारी गरज, तड़क और वज्रपात की भी सूचना है। शुक्रवार को आरा, बक्सर, गोपालगंज, सीवान, औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, गया, समस्तीपुर सहित कई जिलों में हल्की से मध्यम बारिश हुई। अगले 24 घंटे में भारी बारिश, बादल गरज और वज्रपात की चेतावनी है। पटना, गया, पूर्णिया और भागलपुर में बादल छाए रहने के आसार हैं।
भारत नेपाल के बीच सीतामढ़ी की भिट्टा मोड़ में जारी सीमा विवाद जल्द सुलझने के आसार हैं। इसके लिए सीमा सशस्त्र बल यानी कि एसएसबी के सेक्टर डीआईजी ने सीतामढ़ी डीएम को सीमा का सर्वे कराने के लिए पत्र लिखा है। केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय की पहल पर नेपाल और भारत के बीच स्थानीय अधिकारी की मौजूदगी में सीमा का सर्वे होगा। नो मैंस लैंड की समीप की कुछ मीटर जमीन पर निर्माण कार्य भी हो सकेगा। फिलहाल सर्वे तक इसे रोका गया है। बाकी बॉर्डर के पास सड़कें बनाई जा रही है। बिहार रूरल डिपार्टमेंट ने कई पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। अगर आप यहां नौकरी करना चाहते हैं तो आप आवेदन की प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। बिहार रूरल प्रमोशन सोसाइटी द्वारा जारी नोटिफिकेशन के अनुसार इन पदों पर आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 July 2020 है। उम्मीदवारों की अधिकतम आयु 40 साल निर्धारित है, यानी कि आपका उम्र अधिकतम 40 साल होना चाहिए, उससे अधिक नहीं। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए इसके वेबसाइट पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं। इसका वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से आप चेक कर सकते हैं। नेपाल और बिहार में भारी बारिश का असर अब गोपालगंज में देखने को मिल रहा है। यहाँ गंडक नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है, जिस वजह से सदर प्रखंड के करीब आधा दर्जन से ज्यादा गांवों का दोबारा जिला मुख्यालय से संपर्क टूट गया है। इसके साथ ही तटबंधों पर भी दबाव बढ़ गया है। गंडक के जलस्तर बढ़ने से सदर प्रखंड का मंगुहरा, हीरा पाकड़ सहित आधा दर्जन से ज्यादा गाँव बाढ़ के पानी से घिर गया है। इन बाढ़ प्रभावित गाँव में रहने वाले लोगों की परेशानी बढ़ गई है। लोगों को घुटने भर पानी में पैदल चलकर अपने जरूरी काम निपटाने पड़ रहे हैं। केंद्रीय मंत्री और बिहार के पटना साहिब से सांसद रविशंकर प्रसाद ने पटना साहिब समेत बिहार के सभी नागरिकों से लॉकडाउन के नियमों का पालन करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि घर में रहें, मास्क पहनें और अगर किसी भी मजबूरी में मिलने की आवश्यकता हो तो कम से कम दो गज की दूरी अवश्य रखें। ये सब कुछ आपके स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए बहुत जरूरी है। साथ ही रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि हमें यह सच्चाई स्वीकारना पड़ेगा कि जाने अनजाने पर्याप्त सावधानी न बरतने के कारण करोड़ों पीड़ितों की संख्या में अचानक तेजी आई है और उसे रोकने के लिए ही दोबारा लॉकडाउन लागू करना पड़ा है। बिहार में नौकरी की तलाश कर रहे लोगों को बहुत जल्द एक अच्छी खबर मिलने वाली है, क्योंकि बिहार के पंचायती राज विभाग में पंचायत सचिव के 5000 पदों पर नियुक्त होने वाली है। इसके लिए लगभग पूरी तैयारी कर ली गई है। खबर के मुताबिक इन पदों के लिए ग्रेजुएशन उम्मीदवार आवेदन कर सकेंगे। साथ ही साथ कंप्यूटर से स्नातक करने वाले लोगों को भी मौका दिया जा सकता है। हालांकि विभाग में इसको लेकर कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, लेकिन बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। मिली जानकारी के अनुसार पंचायती राज विभाग में 5000 पद खाली हैं। इन पदों पर भर्ती करने की तैयारी चल रही है। कन्हैया कुमार एक बार फिर से विधानसभा चुनाव को लेकर अपनी यात्रा और सभा की तैयारी में जुट गया है। गुरुवार को दिल्ली में उन्होंने अपने सीनियर नेताओं के साथ मिलकर अपनी रणनीति को अंतिम रूप दिया है। सीपीआई नेता सत्यनारायण सिंह ने बताया कि कन्हैया कुमार 11 जुलाई के आसपास पटना आएंगे और बिहार विधानसभा चुनाव तक बिहार में ही कैंप करेंगे। कन्हैया के बिहार आने की सूचना से एनडीए में नहीं बल्कि राजद को अपनी परंपरागत वोट बैंक में सेंधमारी का डर सताने लगा है। पार्टी नेता सत्यनारायण सिंह कहते हैं कि कन्हैया कुमार पहले दौर में पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ वन टू वन होंगे।
इसके लिए फेसबुक, यूट्यूब और जूम ऐप का प्रयोग किया जाएगा। पार्टी के पटना दफ्तर में सोशल मीडिया कार्यक्रम भी बनाया जा रहा है, जो पार्टी नेताओं के कार्यक्रम को लाइव करने का काम करने में सहयोग करेगा। दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहीं तक। कैसा लगा आप लोगों को आज का न्यूज़, जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।